आजादी का अम्रित काल हो चुका है प्रारंब हर देशवासी का कर्तव विकाल हो चुका है प्रारंब विकसित भारत बनाने का देश ने लिया है विरात संकल्ब ये है भारत की युवाश शक्ती के लिए एक महत्वपून अवसर कर्मयोगी और यशस्वी प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के नेत्रितु में बीते आठ वर्षों से देश में चल रहे रोजगार और स्वरोजगार के अभियान की दिशा में एक एतिहासिक पहल है दस लाख सरकारी नौकरियों के लिए प्रारंब रोजगार मेला लाखों युबा ऐसे समय में भारत सरकार के साथ जुड़ रहे हैं जब हर भारतिये तक मूल सुविधाएं तेजी से पहुँचें और सरकार की प्रक्रियाएं तेज हों इस पर है विशेश फोकस इसलिए ये बेहत जरूरी है कि रोजगार मेला के तहट नवनियुक्त कर्मी हों सक्षम वेकेवल नौकरी पाने वाले ना बने बलकि बने देश के विकास यग्य में योगदान देने वाले कर्मयोगी युबा कर्मयोगी सरकार की मौजूदा नीतियों और नियमों से पूरी तरह अवगत हों और प्रधान मंत्री जी के लोक कल्यान की प्रतिबधता को पूर्ण करने में ततपर हों कर्मी, सही द्रिष्टिकोन और कर्तव्वे बोधवाले ज्यान युक्त कारेबल का निर्मान करे और 2047 के नव भारत के निर्मान के सशक्त भागिदार बने इसी लक्षे के साथ भारत सरकार ने की है एक पहल कर्मयोगी प्रारंब कर्मयोगी प्रारंब का उद्देश्य, सकारात्मक सोच, कार्य और वेभार से युक्त स्मार्ट शासन प्रणाली को सुनिश्चित करना है स्मार्ट यानि S.M.A.R.T. मतलब सिंपल, मॉरल, अकाउंटिबल, रिस्पॉंसिव और ट्रांस्पेरंट सभी नवनियुक्त कर्मियों को शुब कामनाएं, कि वे कड़ी मेहनत कर आदर्श कर्मयोगी बनें और अपने साथियों को प्रेरित करें कर्मयोगी प्रारंब के तहट उपलब्ध कोर्सेज, मिशन कर्मयोगी के ओनलाइन लर्निंग प्लाटफॉर्म, IgotKarmiyogi.gov.in से पूरे किये जा सकते हैं कर्मयोगी प्रारंब, हो रहा एक नए युग का शुभारंब कर्मयोगी षजही जा सकते हैं झाल झाल